सबसे बड़ी शरम की बात ये है कि नरेंद्र मोदी इस वक्त मुल्क में मौजूद नहीं है। वो किसी बहुत बड़ी पार्टी में फंक्शन में खाना खा रहे हैं और कहीं बैठके हसी मजाग और ठिटली में मसरूफ हैं। वो इस वक्त वेटिकन सिटी पॉप से मिलने गए में हैं और उसके बाद वो क्लाइमिटिक चेंज की सम्मिट में हिस्सा ले रहे हैं। उनको शरम आनी चाहिए पहले मुल्क के हालाद समाल लो मोदी जी। फिर क्लाइमिट चेंज की बाते करना तुम्हारे हाथ में नहीं है बारिज बन करना और दूप बन कर देना। देखिए शरम की बात ये भी है कि त्रीपूरा का जो चीफ मिनिस्टर है जो खुद एक बंगला देश से भागा वा भगोडा है जो खुद ही ऑल्रेडी एक क्रिमिनल बैग्राउंड रखता है पहली बात तो शरम की यही है कि वो चीफ मिनिस्टर है हमारा प्रोटेस नहीं कि रुकेगा मैं भारत की बैटी हूँ गर्मेंट कि राने निकली हूँ इस वीडियो स्पोंसर बाइ महालक्षमी जुलर्स, उनाइट होस्पिटल, केवियर उनिवर्सिटी, निसन फैबर्स क्लोज स्टोर, सूरत खाजाना, चुल्बू लाइटिंग फॉनिचर, स्मार्श चल रहा है और जो कंटिनियसली चल रहा है, जो बंदी होने का नाम नहीं ले रहा है, उसके खिलाफ हम जो है, आज यहां पर एहतेजाज करने के लिए मुस्लिम चौक पे खड़े हुए हैं, देखिए, जब हम बात करते हैं, गौदी मीडिया की, तो मीडिया से पहले हमने तो यह बात तो मही साफ हो जाती है, जो लोग गोदी में बैठे में और जिनको पाला जा रहा है, जिनको बॉटल में दूट डालके निपल लगा के पिलाया जा रहा है, तो उससे आप क्या उमीद करते हैं, वो तो अभी बच्ची अभी तो पाला जा रहा है, अभी तो चल मिली है कि उनकी नव महीने की बच्ची को रैप किया जाएगा सिर्फ इसलिए कि उन्हों ने मुहम्मद शामी नाम के मुस्लिम क्रिकेटर को फैवर कर दिया अब यह माजरा क्या था मैं इसलिए बता दूँ क्योंकि हमारी काम में जाहिलों की कमी नहीं है हम हर चीज मॉबाइल पे देखतें न्यूज नहीं देखतें इसलिए न्यूज बतानी पड़ती है जाहिलों को कि पाकिस्तान इंडिया का क्रिकेट मैच हुआ दफ़ा कीजिए मैच को उसमें पाकिस्तान जीत गई वो भी दफ़ा कीजिए उस जीतने को मसला ये हुआ कि हमारे एक मुसल्मान हिंदुस्तानी क्रिकेटर को इस बात का इजाम दिया गया कि वो खतारे इसलिए टीम हार गई तो सबसे बड़ी मोधी गार्मेंट शेम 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 उसके बाद जब विराट कोली जो हमारे कैप्टा ने उन्हों ने इस बात के खिलाव बात करी कि खेल खेल होता है इसे मजब से ना जोड़ा जाए तो इनको इंटरनेट पे नौमहीने की बच्ची की रेप की धंकिया मिलने लगी दूसरी मोधी गार्मेंट शेम शेम अमीचा को तो डूब के मरना चाहिए मगर मुझे लगता हुसे डूबने की जगा नहीं मिल रही और तीसरा मोदी अमीचा जितनी हम शेम शेम कर लें खेर जब तक यह गौर्मेंट नहीं गिरेगी शेम शेम होगी और गिरने के बाद जो होगा वो तो पूरी हिंदुस्तान देखेगा इंशालला लेकिन सबसे ज्यादा तकलिफ दे बात है कहा है हमारी काम मजजिदे जल रह कि नहीं कटवा सकते हम औरते ये खरीब हैं हम सब जो कड़े हम खरीब हैं हमें कितनी बेवाए हैं यहां पर जो अपना घर चलाती है मगर हम यह सड़कों पर खड़े इसलिए हश्र के मैदान में अल्ला हमें तो भेज देगा तुम खड़े रहोगे जवाब देने के लिए हम इंशालला गॉवर्मेंट गिराने के बाद ही चैन की सास लेंगे वाइलेंस होते रहेंगे हम इसके लिए तयार हैं आज त्रिपूरा है कल कोई और स्टेट होगा और फिर कोई और स्टेट होगा हम डर नहीं रहे हैं बड़ी अच्छी बात है कि हमको हिम्मत मिल गई है वाइलेंस होते रहेंगे तो मौधी गॉवर्मेंट को पता चलता रहेगा कि मुटी भर जो माइनॉरिटी होती है उनकी क्या ताकत है दूसरी शरम की बात ये है कि महां मुसल्मानों पे जिस तरह वाइलेंस हो रहा है हमारी मस्जिदे जलाई गई हमारे कई कुरान जला दि करेंगे घ्यक von our behavior कि मारे को बेगर किया जा रहे हमारी आौटों कि अस्मत-्रेजी हो रही है हमें तकलीव है और आमें बहुत तकलीव है वो वक्तन पर वक्तन निकलती रहेगी देखिए मैं आपको एक बोलू सर फरोशी की तमन्नाब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजुए गातिल में है अरिता शर्म करो पी जफी शर्म करो चरखाँ चरखेड़ तकास का हैं यहां पर जो है लेड़ीनट चल रहा है अंडर ब्ली आधि परिमेड इंडिया मौमेंट और और एफ मुस्लिम चोप पर आज अपने प्रोटेस्ट कर रहें हैं हम stand करते हैं त्रिपूरा की जो लोग जो सफर हो रहे हैं जो वाइलन्स को शिकार हो रहे हैं हम उनके साथ हैं और हम शदीद मुझमत करते हैं त्रिपूरा की पॉलिस और वहां की जो देश्यदकर्द एक विंग है वी हैच पी जो यह सारा यानिके स्पॉंसर्ड इस्टेट स्पॉंसर्ड जो फसाद कर रही हैं हम उसके सखत अलफाज में मुझमत करते हैं आप जिस तरह से देख रहा हैं कि 20 अक्टोबर से यह जो फसाद वहां पे जारी है वहां पे मुसल्मान महलों को बर्बाद किया जा रहा है मुसल्मानों को मारा जा रहा है हमारी मस्जिदों को और हमारी इबादत गाहों को हमारी मदर्सों को यानिके जलाया जा रहा है सब पहले के इंटरनेट महाभारत के दोर से हैं तो इतना इंटलिजन्ट चीफ मिनिस्टर एक ट्विट नहीं कर सका आज तक इन सॉलिडारिटी विद मुसलिम्स जो महाँ पे सफर हो रहे हैं तो हम ऐसे जो चीफ मिनिस्टर है और सेंट्रल मनकिंट 血actic कौह को इस तरह की या निके वाईलेंश जो होते हैं उसका एक ही मंक्सद होता है कि इस मुल्क की एक्जहती को यान के खतम किया जाया की स्टविद मुसलिम और हिंदू और कई तबखिग Cambodia घू घ। और सुकून जो जिन्दगियां गुजारते थे उन्हें इस सोच के साथ निस्ट वो नाबुद किया जाए कि आप खाली सिर्फ यानिके दुश्मनी के हैट्रेड हुकुमत चेलेगे हम इसे बरदाश्ट ने करेंगे हम इसे रिजेक्ट करते हैं और हम अपील करते हैं वहां के त्रिपूरा स्टेट पॉलिस से और वहां के चीफ मिनिस्टर से और सेंटरल गवर्मेंट से के इमिडियेट बेसिस पे इस वाइलन्स को खतब करें अज हम यहां पर मूमन इंडिया मूमन की जानीब से एक पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहे हैं जिसका मकसद यह है कि जो हमारी गवर्मेंट सोई हुई गवर्मेंट है उसको जगाना है और जो क्या है एक तिरीपूरा में हो रहे एंटी मुस्लिम वाइलन्स को देखते है उसको खोलना हमारा मकसद है कि जो गोदी मीडिया जो हर वक्त जिनके पास कोई मुद्दा नहीं रहता सिर्फ वो हिंदू-मुस्लिम का एजन्डा लेकर क्या है अपने चैनलों पर बात करती है आज उनके चैनलों पर कहें सन्नाड चाया हुआ हुआ है उनके पास क्या है मुसल्मानों की मजभी इदारों को मजभी मजभ गाहों को कहें अटक किया गया मुसल्मानों के घर पर अटक किया गया उनकी मस्जिदों को कहें जला दिया गया उनके घरों और उनकी दुकानों को लूट लिया गया यहां तक कि उनके आउरतों की इजतेमाई अजबत दरी भी की गई, हम उसकी कहें मजहमत करते हैं, हम गौर्मेंट से हम कहें सीयेम पी जो भी है होम मिनिस्टर, हम उन तमाम से ये अपीड करते हैं आपैर कर आपर आप के सख्ट से सख्ट करवाई करें देखिए ये मेरे एक छोटा सा पेगाम है गुलबरगा के रहने वालों के नाम मैं बात शुरू करूंगी अपनी कौम से आज जिस तरह का वालेंस हिंदुस्तान में मुसल्मानों के खिलाफ हो रहा है और जो मुसल्मान, मर्द और आउरत अपने घरों में बैठे है और वो सड़कों पे आवाज नहीं उठा रहे मैं कहती हूँ के नेक्स बारी उन्हीं लोगों की है शरमानी चाहिए इसलाम 24 गंटे टॉपी पहनने का नाम नहीं है इसलाम माते पे काला निशान बनाने का नाम नहीं है इसलाम जो है वो इनसानियत का मजब है वो सिखाता है कि हम इनसान एक जिसम की तरह है एक हिस्से को तकलीफ पहुंचती है तो पूरा जिसम मुतासिर होता है अगर ये जजबा मेरे मुसल्मानों में नहीं तो अपना नाम बदलिए, मुसल्मानों की लिस्ट से अपना नाम कटवाईए मेरी वो आर्तें जो बाजारों में ब्रुके पहन कर, दुकानों पे शापिंग करती है लेकिन वो प्रोटेस में हिस्टा नहीं लेती, जब इस मुल्क में समत्रेजी होती है जब इस मुलक में बच्चियों का रैप होता है और मेरे वो मुसल्मान भाई जो लिंचिंग मडर के नाम पर मस्जिदे जलाए जाने के नाम पर गरों जाने के नाम पर घरों से नहीं निकलते मैं कहती हूँ नाकारा निकम में शरौ मानी चाहिए तुम लोगों को दूसरा पेगाम मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगी मैं कोई पॉलिटीशन नहीं हूँ मैं कोई लीडर नहीं हूँ सबसे बड़ा तो गंदगी जो है इस मुल्क में वह यह है के पॉलिटीशन होने का एक धपा लग जा अब दूसरा पेगाम उन क्रिस्टन्स माइनॉरडी के नाम जिनकी नंस का रैप किया जाता है प्रोटेस में नहीं निकलते फिर उसके बाद डलित भाई जिनको अच्छूत का जाता है शेडियूल का शेडियूल ट्राइप के नाम पर उनकी बैटियां जिन्दा जलाई जाती है रैप किये जाते शम्शान घटों में और वो फिर भी नहीं निकलते याद रखिएगा जो लोग सो रहे हैं अब नेक्स्ट उन्हीं को कफन पहनने की तैयारी करनी मासी तोल में रहे हैं मासी तुराइभ पाति के तैयारी कि दलाई झालाई वोगेष हते प्रवेश झालाई वॉपकी सकाश्रम्टार्ठा तुर्णीन गुजुलर्णी निस्टार्ट मुष्मि अजाल्ज चुल्बाइब धूर्ट सूर्थ खाजणा चुल्बू लाइग डियब अफूनिचर डिपोर्नीचा पंञ पंट लाइभ एसवाज्ब कर दो